महराष्ट्र में ठाक्रे सरकार की किस्वत अब सुप्रीम कोट के हाथ में है राज्य पाल ने जारी किया है बहुमत देने का आदेश सुप्रीम कोट में होगी 29 जून को एहम सुनवाई राज़ेपाल के आदेश के बाद कोट के रुख पर निकले मुख्य मंत्री उद्धब ठाकरे और सोला विधायकों के साथ अब टेंशन में हैं ठाकरे सरकार क्या सुनवाई में बागी विधायक होंगे शामिल? बड़ा सवाल है सोला विधायकों के साम मामले पर फैसला सुनाएगी अदालत और इस वक्त की एक बड़ी खबर हम आपको दे दे महाराश्ट्र में कुछ ही देर बाद फैसला सुनाने वाली है सुप्रीम कोट और हम आपको बता दे कि इस बार उद्धब ठाकरे महाराश्ट्र के सीएम जो है उद्धब ठाकरे उनका फैसला उनकी किस्मत का फैसला करेंगी सुप्रीम कोट और जून सुप्रीम कोट उन्ति जून शाम पांच बजे करेंगी फैसला महाराश्ट्र में ठाकरे सरकार की किस्मत अब सुप्रीम कोट के हाथ में है राज़ेपाल ने जारी किया है बहुमत देने का आदेश और सुप्रीम कोर्ट में 29 जुन को एहम सुनवाई होने वाली है और वो ही शाम के 5 बजे अपसे कुछी देर बाद यानि कि 5 बजे सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाने वाली है उद्दब ठाकरे की किस्मत अब सुप्रीम कोर्ट के हाथ में है और एकना चिंदे को इसी फैसले का इंतजार है इसलिए वो महाराश्टर इसलिए वो गोवा जाने वाले थे लेकिन वो नहीं गए फिर वापस कावक्य मंदिर से गौहाटी के रेडिशन ब्लू होटल में लोच आये है क्योंकि उनको सुप्रीम कोर्ट के फैसले का बेसबरी से इंतजार है कि क्या होने वाला है आखिर और जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने फैसला लेने का निर्ने किया है उसके बाद उद्धब ठाकरे जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुक करते नजर आए